साथ क्यों आज के अख़बारों में सेंट्रल बैंक डिजिटल करंसी के भी काफी चर्चा है इससे डिजिटल एकोनोमी को बहुत बन बेलेगा यह डिजिटल रुपिया अभी जो हमारी फिजिकल करंसी है उसी की तरह डिजिटल स्वरूप लेकर के RBI द्वारा ही उसको पूरी तरह कंट्रोल किया जाएगा मोनिटर किया जाएगा उसका विस्तार किया जाए और यह ऐसी वेवस्ता होगी जिससे फिजिकल करंसी से एक्षेंज भी किया जा सकेगा जैसे कोई आपको डिजिटल रुपी में पे करेगा तो आप उसको कैश में बदल पाएंगे डिजिटल पेमेंट, ओनलाइन पेमेंट, रिटल पेमेंट ज्यादा सुरक्षित होगा, रिस्क फ्री होगा इससे ग्लोबल डिजिटल पेमेंट सिस्टिम के निर्माण में भी आसानी होगी ये डिजिटल रुपिया, फिंटेक से जुड़े सेक्टर को अनेक अवसर देगा, इससे कैश को प्रिंट करने, हैंडल करने, डिस्टिबूट करने में जो बोज पड़ता है, वो भी कम होगा